तो अगर मैं 5 का फेक्टोरियल करता हूं तो 1 से लेकर 1, 2, 3, 4, और कहां तर? अब टू दा नमबर तग मुझे मुल्टिप्लिप्लिपिशन करना है जैसे देखो 1 इंटू 2 होता है 2, 2 इंटू 3 होता है 6, 6 इंटू 4 कितना होता है 24 और 24 इंटू 5 कितना हो जाएगा? 120 तो फाइनल आंसर कितना आना चाहिए यहां पर 120 जैसे एक और एक्जामपल अगर मैं 4 का फेक्टोरियल करता हूं तो मुझे 1 से लेकर मुल्टिप्लियल करना चाहिए 1 इंटू 2 इंटू 3 इंटू कितना? 4 तो देखो 1 इंटू 2 होता है 2, 2 इंटू 3 6, 6 इंटू 4 कितना? 24 तो तो वन से लेकर उस नमबर तक मुझे क्या करना है? मुल्टिप्लियल करना चाहिए 2 तो सबसे पहले मैंने याप एक क्लास नेम लिखा हुआ है तो इसके बाद एक नमबर मुझे इंपुट करना चाहिए जिसका मुझे फैक्टोरियल निकालना है वाइड यहां पर रिटन टाइप होता है, वह हमने इंपॉर्टन टॉपिक था ही वाइड क्या होता है तो वाइड इस रिटन ड्र एप का एक वैड वैरिफ सेक्ट इक वैरिपल सफैक्ट इक उतना वन क्योंकि मुझे मल्टिप्लिकसिन गरिशन को इस लिए इसलिए मैना उस पीर दिशन का लिया पॉलू भी स्टार्ट करेंगे, देखो कहां से मल्टिप्लिकेशन स्टार्ट करते हैं, वन से लेकर, और कहां तक करते हैं, I is less than equal to the, यानि कि up to the number तक चेक करेंगे, I plus plus, one one का इंक्रिमेंट होगा, मल्टिप्लाय करना, यानि I की वैलू का मल्टिप्लाय करना तो हो जाएगा, fact equal to fact multiply by कितना, I, और follow यहां पर close हो जाएगा, और यहां last में मैं factorial को क्या कर दूँगा, print कर दूँगा, after follow, message के साथ तो factorial equal to, या फिर कोई भी message जो भी print करना चाहते हो, plus value of fact, यहां से 24 calculate हो सकता है, 4 का factory, इसे मैं comment बनाये था हूँ, compile करते है, no syntax error, जैसे मैंने 4 का factory डाला, तो देख, 4 का factory कितना आ गया, 24, एक बार मैं इसे execute करके बतायता हूँ, कि किस तरह से execute करना है, जैसे मैंने यहां पर n की value को 4 लिखा, factory अभी 1 है, once start करना है, तो fact into i, तो fact की नीशे value 1 थी, तो 1 into 1 कितना हो जाएगा, यहां पर? 1, तो factory की सबसे update value 1 है, return करेंगे, iq value होगी यहां पर 2, 2 is less than equal to 4, condition यहां पर क्या है true, तो जैसे condition true होती है, तो fact equal to fact multiplied by i, fact की जो last updated value 1, तो 1 into 2 कितना हो जाएगा, 2, तो factorial की last updated value हो जाएगा, 2, next time return करेंगे, iq value कितना हो जाएगा, 3, तो 3 is less than equal to 4, condition की यहां पर true, तो fact into i, तो fact की last updated value 2, तो 2 into 3 कितना हो जाएगा है, यहां पर? 6. next time के लिए, iq value कितना हो जाएगा, 24, तो 6 into 4 इदर कितना हो जाएगा, 24, next time के लिए iq value 5 होगी, तो 5 is less than equal to 4, यहां पर condition क्या हो जाएगी? तो जैसे ही condition pause होती है, तो फॉर लूप की body के बाहर आएगे, यहां कि इस body के बाहर आएगे, और कितना हो जाएगा? 24.